इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Silocap-D Capsule दो दवाओं से मिलकर बना है जो पुरुषों में बढ़े हुए प्रोस्टेट ग्लैंड के इलाज के लिए अलग अलग तरीकों से काम करते हैं। यह पेशाब करने में कठिनाई या अधिक बार शौचालय जाने की आवश्यकता जैसे लक्षणों को दूर करने में मदद करता है। इसका उपयोग प्रोस्टेट कैंसर को रोकने के लिए नहीं किया जाता है। Silocap-D Capsule को डॉक्टर के पर्चे के अनुसार एक खुराक और अवधि में लेने की सलाह दी जाती है। इसे भोजन के साथ लिया जाना चाहिए, लेकिन नियमित रूप से एक ही समय पर लें। दवा को बिना कुचले या चबाएं पूरी तरह से निगल लें। आपको डॉक्टर की सलाह के बिना दवा लेना बंद नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे आपके लक्षण और बिगड़ सकते हैं। दवा की बेहतर प्रभावकारिता के लिए उपचार का कोर्स पूरा किया जाना चाहिए। इस दवा के कुछ सामान्य दुष्प्रभाव प्रतिगामी स्खलन, चक्कर आना, दस्त, ऑर्थोस्टेटिक हाइपोटेंशन, सिरदर्द, नासोफेरिंजिटिस और नाक की भीड़ हैं। यदि कोई भी दुष्प्रभाव बना रहता है या आपको परेशान करता है तो आपको बिना देर किए डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। जीवनशैली में साधारण बदलाव आपके लक्षणों को बेहतर ढंग से प्रबंधित करने में आपकी मदद कर सकते हैं। जैसे ही आप पेशाब करने की इच्छा महसूस करें, पेशाब करने की कोशिश करें। हालांकि अपने मूत्राशय को खाली करने के लिए कभी भी जोर न लगाएं या धक्का न दें। आपको रात में और बिस्तर पर जाने या बाहर जाने से कुछ घंटे पहले कैफीनयुक्त या मादक पेय पीने से बचना चाहिए। उपचार प्राप्त करने से पहले अपने चिकित्सक को सूचित करें कि क्या आप किसी अन्य स्वास्थ्य स्थिति के लिए कोई दवा ले रहे हैं। यदि मोतियाबिंद या ग्लूकोमा के कारण आपकी आंखों की सर्जरी होनी है तो इस दवा के उपयोग के बारे में अपने नेत्र चिकित्सक को सूचित करें। जिगर या गुर्दे की बीमारी वाले मरीजों को नुस्खे प्राप्त करते समय सतर्क रहना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के अनुसार उन्हें नियमित रूप से फॉलो अप प्राप्त करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।